2021 की सबसे ज़्यादा प्रचलित चर्चा में रहने वाली शादी हो चुकी है Vicky Kaushal और katrina kaif की 9 दिसंबर को। इस वेडिंग के बारे में हम बात करेंगे, क्या-क्या स्टाइलिंग सेंस हमें अच्छे लगे उसके बारे में बात करेंगे, क्या-क्या स्टाइलिंग सेंस थे जो कि ट्रेंड बनने वाले हैं, जो आप अगर आपकी शादी जनवरी फरवरी में होने वाली है तो क्या ट्रेंड है जो आप पिक कर सकते हो, क्या चीज़ें अवॉइड कर सकते हो, आप अपनी पर्सनैलिटी के हिसाब से क्या चीज़ें अडेप्ट कर सकते हो, थोड़ा सा दूर रह सकते हो किन स्टाइल सेंस से, चाहे वो साड़ी का स्टाइल हो, चाहे वो ज्वेलरी का स्टाइल हो, चाहे वो लहंगे का हो, चाहे वो उसका एयरपोर्ट लुक, उनका एयरपोर्ट लुक रहा हो, चाहे उनका प्री फेस्टिव लुक रहा हो, चाहे वो मेहंदी, शादी, Sabyasachi jewellery, everything will talk about in this video. So चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। हाय, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्र, आपका jewellery expert from Dazzles fashion and costume jewellery. सबसे ज़्यादा ज्वेलरी की स्टाइलिंग जो मुझे अपील करी वो ये थी कि यहाँ पर इन्होंने माथा पट्टी के साथ साथ शीश पट्टी भी पहनी है। अभी तक हमने जितनी भी सेलिब्रिटी वेडिंग्स देखी या अपने आइडल्स की वेडिंग देखी, जहां पर लोगों ने या तो माथा पट्टी पहनी थी या तो शीश पट्टी पहनी थी, बट दोनों का कॉम्बिनेशन पहली बार आया है। तो I am sure ये ट्रेंड कैच ऑन करने वाला है। सबसे ज़्यादा गौर करने की बात यह है इस पूरे वीडियो में कि katrina kaif का फेस शेप ओवल है, ऑब्लॉन्ग है, तो उसके हिसाब से अगर आपका चेहरा मान लीजिए स्मॉल है या राउंड है तो आप इस ट्रेंड को अवॉइड कर सकते हैं। आप सिर्फ शीश पट्टी वाले ट्रेंड पे टिके रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आप इस कैटेगरी में फॉल करते हैं, आपका फोरहेड में वो जगह है, तो आप माथा पट्टी एंड शीश पट्टी दोनों ले सकते हैं। ध्यान ये दीजिए कि माथा पट्टी जैसे लगी है, शीश पट्टी उसके ऊपर से अटैच की गई, अटैच नहीं की गई, इनफैक्ट वो ऊपर से प्लेस की गई है। वो ऐसे नीटली रखा गया है कि आपको वो एक ग्रैंड लुक आ रहा है, एक लग्जरी स्टाइल का एक सेंस आ रहा है। तो आप इस ट्रेंड को डेफिनेटली अपना सकते हो अपने आने वाली वेडिंग में। दूसरी जो नोटिसेबल ज्वेलरी की ट्रेंड मेरे को लगी वो ये था कि नथ इन्होंने बहुत ही सिंपल रखा है। अब तक मैं बहुत सारी ब्राइड्स को देखता हूँ जो मुझसे कहते हैं कि उन्हें बहुत हैवी वाले नथ चाहिए, और एक्चुअली पीछे ट्रेंड में था भी जहाँ पर नथ में बहुत काम है, नथ में विवाह लिखा हुआ है गोल्ड में और बहुत सारी चीज़ें, बट इन्होंने यहाँ सिंपल, बिल्कुल सिंपल पहना है। अंकिता लोखंडे की भी शादी जस्ट अभी अभी हुई है, उसके पिक्चर्स भी आउट हुए हैं। Let's see कि उन्होंने भी इस नथ के ट्रेंड को फॉलो किया है कि नहीं किया, बट आप डेफिनेटली इस चीज़ को ध्यान रख सकते हो। नथ जितनी सिंपल आप रखोगे उतना ज़्यादा आपका चेहरा विजिबल होगा, उतना ज़्यादा ग्लो करके इफेक्ट में आएगा। आप में से कई लोगों ने ये पिक्स तो देखी होंगी Vicky Kaushal और कटरीना की वेडिंग की, बट पता नहीं कितने लोगों ने गौर किया इनकी फिंगर रिंग्स पे। जनरली अब तक ये होता था कि फिंगर रिंग में अगर आप एक हथफूल पहन रहे हो जिसके आगे एक बड़ी सी फिंगर रिंग है तो उस हाथ में और कोई बड़ी कॉकटेल रिंग पहनने की जरूरत नहीं है। बट अगर हम गौर से देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर एक ही हैंड में दो दो बड़ी बड़ी कॉकटेल रिंग्स हैं। तो आप, अगर आपका हमेशा से मन था कि आपको दो तीन तरह के डिज़ाइंस पसंद आ रहे हैं जो आप एक अपनी एक ही इवेंट पे पहनना चाहते हो, एक ही स्टाइलिंग में पहनना चाहते हो, तो इस चीज़ से आप इंस्पिरेशन ले सकते हो कि आप अपने एक ही हैंड में दो बड़े कॉकटेल रिंग्स ट्राई कर सकते हो।
मल्टी कलर्ड लहंगे का ट्रेंड बिल्कुल नहीं गया है, बहुत ज़्यादा इन है। ये इनके सगाई वाले लुक में और मेहंदी वाले लुक में भी दिखता है कि इन्होंने मल्टी कलर्ड लहंगे को अडॉप्ट किया है। तो आप भी इस चीज़ पे गौर करिए कि आपके जितने भी इवेंट्स हैं, शादी से रिलेटेड कई सारे इवेंट्स होते हैं, आप कहीं ना कहीं ज़रूर से मल्टी कलर्ड लहंगा ज़रूर पहनिए। यहाँ पर देखिए जो इनका मेहंदी वाला जो मल्टी कलर्ड लहंगा है वो आपको, आप उस तरह का तब ले सकते हो जब आपको लगे कि आपको वार्म टोन की आ, कलर की ज़रूरत है। इन्होंने जो सगाई में पहना है, अगर आपको पिंक और मिंट ग्रीन शेड्स के मिक्स वाला लहंगा, कलर वाला लहंगा चाहिए तो आप कूलर टोन के लिए अगर खोज रहे हो तो वो वाला कलर टोन शेड्स भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आप अपने स्किन टोन यानी अंडर टोन के हिसाब से सिलेक्ट कर लो, बट मल्टी कलर लहंगा पहनिए ज़रूर, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में, कोई भी एक ओकेजन पे पहन लीजिए, दैट विल सफाइस। शादी वाले दिन इन्होंने ट्रेडिशनल रेड फैमिली का सब्यसाची का गॉर्जियस लहंगा पहना हुआ है। उसके साथ ज्वेलरी में जो गौर करने वाली बात है कि वो पोल्की स्टोन्स की ज्वेलरी पहनी है, उसमें कोई भी कलर नहीं है, बहुत ही मामूली सा अगर आप मैग्नीफाइंग ग्लास लगा के देखोगे तो शायद आपको दिखेगा कि उस नेकलेस, उस गॉर्जियस चोकर के एंड में बहुत बारीक से एमरल्ड के बीड्स लगे हुए हैं, but that is as good as invisible. तो आप उस चीज़ को छोड़ दीजिए, बट गौर करने वाली बात क्या है कि आपका रेड एंसेंबल अगर है तो उसके साथ गोल्ड बेस की पोल्की स्टोन या पोल्की कुंदन स्टोन की ज्वेलरी बहुत जचेगी। इन्होंने कई जगह इस्तेमाल किया है, मैं आने वाले लुक्स में भी इसकी चर्चा करने वाला हूं। वेडिंग से रिलेटेड किसी एक फंक्शन में, जैसा कि आप यहाँ इमेज में देख रहे हैं, कटरीना ने व्हाइट कलर की रफल्ड साड़ी पहनी हुई है। इसके साथ ज्वेलरी कौन सी पहनी है उस पर गौर करना जरूरी है। पूरा एंसेंबल में आपको एक मोटा मोटी जो अपीयरेंस दिख रहा है वो व्हाइट कलर का दिख रहा है। इन्होंने जो इयरिंग पहनी है और हाथ में ब्रेसलेट पहना हुआ है, वो दोनों त्यानी यानी करण जौहर का जो ब्रांड है, ज्वेलरी ब्रांड, उसका इन्होंने इयरिंग और ब्रेसलेट पहना हुआ है। दोनों का बेस गोल्ड है, स्टोन पोल्की के लगे हुए हैं और बहुत सारे बीड्स, पर्ल का, मदर ऑफ पर्ल या पर्ल कह लीजिए, उसका काम है। यहाँ से हमें दो चीज़ें सीखने को मिलती है। पहला तो ये कि ज़रूरी नहीं है कि वाइट, कई सारे ऐसे ब्राइड्स आती हैं जो बोलती हैं कि हम वाइट का कुछ पहन रहे हैं या वाइट मुकेश का काम है या चिकनकारी का काम है, तो हमें उस पर गोल्ड का कैसे अच्छा लगेगा, हमें उस पर डायमंड ही चाहिए, लेकिन डायमंड में बहुत ज़्यादा चमक आ रही है वाइट सिल्वर की, you know. तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि जब रियल में लोग गोल्ड प्लेटेड ज्वेलरी पहन रहे हैं पोल्की की, तो आप रियल पहनो चाहे आर्टिफिशियल पहनो, पहले तो ये स्टाइल सेंस दिमाग में रखिए कि आपको उसके साथ गोल्ड बेस की ज्वेलरी जचेगी ही जचेगी, आप अच्छे लगोगे। जब इतने बड़े बड़े लोग, इतने बड़े बड़े स्टाइलिस्ट लगे हुए हैं उसकी katrina kaif की स्टाइलिंग, और तब वो उस चीज़ को पहना रहे हैं, तो आप भी उस स्टाइलिंग सेंस को अपना सकते हो। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट सीख ये है पर्ल का यूज़। मैं अपने कई वीडियोस में बोलता आ रहा हूं कि पर्ल का, बारीक पर्ल का, बीड्स का काम बहुत ज़्यादा जेन्युइन लगता है, क्योंकि बहुत बड़े बड़े स्टाइलिस्ट, ज्वेलरी डिज़ाइनर, सब्यसाची जैसे लोग, तरुण तहलानी जैसे लोग इस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं। मेरे पास फिर भी अभी भी ऐसे बहुत सारी ब्राइड्स आती हैं जो कहती हैं कि पर्ल की लटकन होगी तो आर्टिफिशियल लगता है। I don't know कहाँ से ये ख्यालात आते हैं, जब इतने बड़े बड़े लोग ज्वेलरी डिज़ाइनर्स इस चीज़ से हिचकिचाते नहीं हैं तो हम और आप क्यों हिचकिचाते हैं इस चीज़ से।
एक ट्रेंड है Hair Styling का। Hair Styling के बारे में दो चीज़ें बताऊंगा जो यहाँ पर चेंज हुई हैं। अब तक जितनी भी वेडिंग होती थी वहाँ पर ये पिछले डेढ़ दो साल से, जब से दीपिका पादुकोण की वेडिंग हुई थी तब से ये चला आ रहा है कि एकदम टाइट बालों में बन जूड़ा बनाना था और उसके हिसाब से माथा पट्टी एंड ऑल टाइप का लुक लेना था। उसके अलावा कोई लुक लोगों के दिमाग में आ ही नहीं रहा था because वो इतना बड़ा ट्रेंड सेट कर दिया था। यहाँ पर katrina kaif ने अपनी वेडिंग में दो तीन ओकेजन्स पे अपने बालों को खुला रखा है, सामने फ्रंट में हेयर स्ट्रैंड्स को फॉल करने दिया है, कैस्केडिंग इफेक्ट है, बहुत जेन्युइन लग रहा है। ये इस पैटर्न को, इस तरह के हेयर स्टाइल के ट्रेंड को चेंज डेफिनेटली करेगा। So you can watch out for this. Second ये है कि इन्होंने अपने शादी वाले दिन जूड़े में ट्रेडिशनल गजरा लगाया है। हम लोग अब आजकल क्या करते हैं कि हेयर वाइन्स और हेयर एक्सेसरीज बहुत ऐसी ऐसी खोजते हैं जो कि थोड़ा सा you know western type का लुक देता है। इंडियन टाइप के लुक में इन्होंने बहुत अच्छे से गजरे को कैरी किया है। आप भी इस ट्रेंड को फॉलो कर सकते हैं। जो एक चीज़ वो मैं बहुत ज़्यादा अग्री नहीं कर रहा हूँ वो ये है इनका मेहंदी वाला लुक। मेहंदी वाला लुक का जो एंसेम्बल है वो गॉर्जियस है, नो डाउट स्टनिंग लग रही है उसमें katrina kaif, बट जो उनकी ज्वेलरी है वो बहुत ज़्यादा मैचिंग है। इतनी ज़्यादा मैचिंग है कि वो मर्ज सी हो गई है ओवरऑल एंसेम्बल में। हम हमेशा ये बिल्कुल नहीं चाहते कि बिल्कुल ही मर्ज हो जाए। मल्टी कलर्ड ज्वेलरी का देखिए ट्रेंड है, आपको फॉलो करना चाहिए, बट थोड़ा सा मुझे लगता है कि इसमें आप स्टाइलिंग सेंस को ना हल्का सा तवज्जो दे सकते हो कि दोनों चीज़ों की इंडिविजुअलिटी उभर के आए। बिल्कुल मर्ज कर जाए ऐसा ज़रूरी नहीं है। कहाँ कहाँ पर आप क्या क्या कर सकते हो इससे रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस किए हैं, बट I hope कि मैं जो कहना चाह रहा हूँ आपको एग्जैक्टली समझ में आ गया होगा। अब आते हैं कि सगाई वाले लुक पे। यहाँ दो ट्रेंड बहुत औसम हैं। एक मैं पिछले अपने पॉइंट को वापस यहाँ पे आगे बढ़ाता हूँ, वो ये कि इन्होंने मल्टी कलर्ड ज्वेल्स वाली ज्वेलरी पहनी है। ये साड़ी भी वैसी ही है, लेकिन इसमें मेजॉरिटी में पोल्की के बड़े बड़े स्टोन्स का काम है। सो, आपका ज्वेलरी और आपका एंसेम्बल दोनों की अलग अलग पर्सनैलिटी दिख रही है और ओवरऑल अपीयरेंस कमाल का आ रहा है। तो जब आपको मल्टी कलर्ड कुछ पहनना हो तो इस तरह का आप स्टाइलिंग सेंस दिमाग में रख सकते हैं। सेकंड जो बहुत अच्छा ट्रेंड यहाँ से कैरी करने वाला है मुझे लगता है वो ये है कि जब आप साड़ी पहनते हो, साड़ी के साथ आप एक बहुत सुंदर सा वेल अगर डिजाइन करवा सकते हो तो क्यों नहीं। ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड मुझे दिखा है। अब तक हम बहुत ही ट्रेडिशनली बस ऐसे सर पे ले लेते थे अपने ट्रेडिशंस को फॉलो करते हुए, वो अच्छी बात है, बट यहाँ जो इन्होंने एक नया कस्टम मेरे ख्याल से शुरू होने वाला है, आप ज़रूर आगे आने वाले टाइम पे देखेंगे। जो भी आप में से हैं जिनको साड़ी पहनना ज़रूरी है वो थोड़ा सा अगर इसको कंटेम्प्रेरी लुक देना चाहते हैं तो साड़ी के साथ अपने एक बहुत ही सुंदर सा ऑलमोस्ट मैचिंग शेड का एक वेल बनवा सकते हैं और उसको कैरी कर सकते हैं। मेकअप इन्होंने न्यूड मेकअप रखा है, कहीं पर भी ऐसा नहीं लग रहा है कि इन्होंने मेकअप जो है ओवर द टॉप किया हुआ है।
हालांकि ये अपने आप में बहुत गॉर्जियस स्टनिंग पहले से दिखती हैं, बट ये न्यूड मेकअप अगर आप फॉलो करें तो इससे आपकी पर्सनैलिटी ज़्यादा विजिबल होगी, आप कुछ और नहीं लगने लगोगे। इस चीज़ पे भी गौर करना ज़रूरी है। और एक लास्ट टिप, इससे बड़ा ज्वेलरी का टिप हो ही नहीं सकता, वो है आपकी स्माइल। जितना आप स्माइल करोगे आपकी वेडिंग इमेजेस उतनी ही अच्छी आएंगी, ज़िंदगी भर आप चेरिश करोगे और सिर्फ इमेजेस के लिए नहीं, आप खुद भी उतना ही ज़्यादा एंजॉय कर पाओगे। ऐसे हंसो, ऐसे स्माइल करो कि आपके लिए वो बेस्ट दिन है। किसी की चिंता मत करो, smile, that's the best jewellery you can wear. I hope आपको ये वीडियो के पॉइंट्स पसंद आए होंगे, मेरा एनालिसिस पसंद आया होगा। सबसे ज़्यादा आपको इसमें से कौन सा ट्रेंड अपील कर रहा है जो आप सोचते हो कि आप अपनाओगे, मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। किसी चीज़ को लेकर के डाउट है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, I will revert to your queries. अभी अभी अंकिता लोखंडे की शादी हुई है, मैं उस पर भी अपना एनालिसिस जल्द ही ले, लेकर के आऊँगा। अभी अभी इमेजेस रिलीज होना शुरू हुई हैं, let me analyse that and get back to you on that. आप में से जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बिकॉज ये इंडिया का ओनली ज्वेलरी स्पेसिफिक चैनल है। ज्वेलरी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस हैं, आप मेरे चैनल को ब्राउज जरूर कीजिए। सो, मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic, may be suggested by my subscribers only. और सजेस्ट कर सकते हैं आप नीचे कमेंट में अगर आपको किस तरह के वीडियोस चाहिए, मैं उस पर ज़रूर काम करूंगा। Signing off for now, I am Saumitra, your jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery.